हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आप सबके लिए लेके आई हूँ कि हम लोग चिमनी को घर पे कैसे साफ़ करें। ये करना बहुत ही टफ काम होता है और इसे जब भी सफाई करनी होती है तो हमें इसकी सर्विस वाले को बुलाना पड़ता है और उन्हें बुला के साफ़ करवाना पड़ता है। आज मैं घर पे ही कैसे हम साफ़ करेंगे, बहुत ही सिंपल तरीका है, आसान तरीका है। तो चलिए शुरू करते हैं। वीडियो पसंद है तो लाइक कर देना। तो पहले मैं आपको दिखा देती हूँ, ये मेरी चिमनी है, आप देख सकते हैं, और ये कितनी गंदी है मैं आपको चारों तरफ से दिखा देती हूँ। आप देख सकते हैं कि कितनी काली और पूरी चिपचिपी हो रखी है। और इतना गंदा होने के बाद देखिएगा इसे कैसे साफ़ करते हैं। बस चुटकियों में इसको सफाई करने में हमें ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता है। आप देख सकते हैं कि इसमें इतना गंदगी है कि काला काला ये ऐसे गिर रहा है। इसके ऊपर भी काफ़ी गंदगी है, आप देख सकते हैं ऊपर इस तरीके से। तो सबसे पहले आप क्या करें, सबसे पहले इसके नीचे जो गैस है उसके ऊपर मैंने पेपर बिछा दिया है। अब क्या करेंगे, हम इसे खोल लेंगे, क्योंकि पेपर इसलिए बिछाएंगे क्योंकि ये जो तेल है ना इसमें से थोड़े थोड़े टपकते रहते हैं और ये तेल इतने चिपचिपे होते हैं कि वो कहीं भी लग जाएंगे तो वो उतरेंगे नहीं। तो इसलिए पहले आप पेपर बिछा लें, अगर हो सके तो आप गैस भी हटा दें और उसके बाद पेपर बिछा लें, क्योंकि ये जहाँ भी गिरेगा वहाँ चिपक के रह जाएगा। तो आप देख सकते हैं कि अंदर की जाली भी कितनी गंदी है और ये देखिए कितने सारे इसमें तेल इकट्ठे होके रखे हैं, बहुत सारे इसमें वो गंदगी भरी हुई है। ये हमने चिमनी के पार्ट्स तो निकाल लिए। अब इसे हम क्या करेंगे, एक बड़ा बर्तन लेंगे, आप कुछ भी ले लीजिए, प्लास्टिक का बाल्टी ले लीजिए, मैंने यहाँ पे टब लिया है। अब इसमें डालेंगे कास्टिक सोडा। ये देखिए इस तरीके से कपूर की तरह होता है और ये सूखा होता है। आप इसके बारे में आपको इसको बताती हूँ आगे वीडियो में आप बने रहिए। इसे इसके ऊपर डाल देंगे हम। अब इसमें हम डालेंगे गर्म पानी, और गर्म इतना पानी होना चाहिए, पूरा बॉयल पानी होना चाहिए, और हमें इतना पानी डालना है कि ये पूरा डूब जाए। और इसे डालते वक्त आप दूर रहें और मुंह को ढक के रखें, इसकी गैस मुंह पे ना लगे इस बात का ध्यान रखें। और इसे गीले हाथों में बिल्कुल भी ना लगाएं। जैसे ये जो सोडा है ना, इसे गीले हाथों में टच ना करें। आप इस तरीके से चिमटा या कुछ भी आप लकड़ी लेकर इसे इस तरीके से डुबा दें। और हमें इसमें गर्म पानी इतना डालना है कि ये डूब जाए। आप देख सकते हैं, मैं आपको पास से दिखा रही हूँ, इसमें बबल्स आ रहे हैं। तो इसमें हाथ बिल्कुल भी ना लगाएं, हाथ लगाने से आपका हाथ जल भी सकता है, तो आप इसमें हाथ बिल्कुल भी ना डालें। ग्लव्स ले रहे हैं तो आप स्ट्रॉन्ग ग्लव्स लें, उसके बाद ही इसमें हाथ डालें। तो इसे अच्छी तरीके से हम ठंडा होने देते हैं और इसे ठंडा होने के लिए रख दें। और इसे देखेंगे थोड़ी देर में पानी पूरा ब्लैक हो जाएगा और ये हमारा बिल्कुल साफ़ हो जाएगा। तो इसमें थोड़ा सा और डाल देती हूँ क्योंकि ये बहुत ज़्यादा गंदा हो रखा है। तो इसमें मैंने अपने जितना मेरा वो सांचा गंदा था मैंने उसके हिसाब से डाला है। उसे रख देते हैं साइड में कि वो अच्छी तरीके से साफ़ हो जाए। भिगो के रखना बहुत ज़रूरी है। अब जो चिमनी का ऊपर पार्ट है उसे साफ़ करना है, तो उसके लिए आप एक कोई भी बर्तन ले, उसमें डालें पानी और आधा नींबू का रस और एक छोटी चम्मच इनो पाउडर। इसे अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे। आप इसे एक बोतल में भर ले। अगर आपके पास स्प्रे बोतल है तो उसमें भर लीजिए, उसमें बहुत अच्छे से होगा। मेरे पास ये नहीं है, ये प्लास्टिक की बोतल है जो अमूल कूल की आती है ना, वो वाली इसके ऊपर मैंने छेद कर लिया है और इसे हम जो चिमनी के अपर पार्ट से वो हम क्लीन करेंगे। तो देखिए ये है कास्टिक सोडा, ये इस तरीके का पैकेट में आता है और ये काफ़ी डेंजर होता है। सूखा तो हाथ में लगा सकते हैं, लेकिन गीला अगर हो तो उसमें आप हाथ ना डालें। और ये आपको हार्डवेयर की दुकान पे आसानी से मिल जाएगा। तो इसे मैंने पानी में डाला था। तो जो हमने इनो का लिक्विड बनाया था उसे हम इसके ऊपर डाल देंगे इस तरीके से। और आप चाहे तो इसके ऊपर थोड़े से लिक्विड जो साबुन होते हैं ना वो डाल सकते हैं या सरफ डाल सकते हैं। तो मैं यहाँ पर एक स्क्रबर ले रही हूँ और जो लिक्विड सोप होता है वो मैं डाल रही हूँ, इसके ऊपर थोड़ा सा डालूँगी। आप डायरेक्ट इनो में ना डालें लिक्विड, क्योंकि क्या लिक्विड ज़्यादा डालने से हमें पानी ज़्यादा डालना पड़ता है। तो आप थोड़ा ही इसे यूज करें, क्योंकि चिमनी को हमें पूरा गीला नहीं करना है, क्योंकि ये जो छेद होते हैं ना इसमें पानी चला जाएगा तो हमारा चिमनी ख़राब हो जाएगा। तो थोड़ा सा लिक्विड ले और थोड़ा सा जो हमने इनो का घोल बनाया था वो डालेंगे और देखेंगे थोड़ी देर में आप इस तरीके से स्क्रब करें, देखिए ये कलर चेंज होता जा रहा है, ये बिल्कुल साफ़ हो जाएगा। आपका ये एक या दो स्क्रबर लग जाएगा, मेरा जितना गंदा है इसमें दो स्क्रबर लग जाएगा। तो इसे अच्छी तरीके से चारों तरफ हम घुमा घुमा के साफ़ कर लेंगे। मैंने इसको देखिए इसके जो पीछे आ, ये लगा हुआ है इसके ऊपर भी मैंने स्क्रब कर दिया है। इसी तरीके से देखिए नीचे साइड में भी बहुत गंदगी है, इसे भी हम इसी तरीके से रगड़ लेंगे। और रगड़ने के बाद हमें क्या करना है, इसे कैसे क्लीन करना वो भी मैं आपको बता देती हूँ। मैंने चारों तरफ से स्क्रबर घुमा दिया है। अब देखिए मैंने यहाँ पे एक बर्तन में गर्म पानी लिया है। ये गर्म पानी इतना है कि हम इसमें हाथ डाल सकते हैं। तो ये पानी ज़्यादा हमें गर्म नहीं चाहिए जितना हमने वो जो चिमनी का सांचा डालने के लिए लिया था। तो कोई सूती कपड़ा ले ले, उसे गर्म पानी में अच्छी तरीके से डुबा ले और निचोड़ ले। उसके बाद आप इस तरीके से चिमनी को पोंछते जाए। इसे इस तरीके से आप दो तीन बार करें, आपका चिमनी पूरा साफ़ हो जाएगा। आप देखेंगे थोड़ी देर में इसकी, इसमें हमारी खुद की शक्ल दिख रही है। पहले कितना था गंदा और अभी देखिए कितना साफ़ हो गया। इस तरीके से आप चिमनी साफ़ करेंगे ना, बिल्कुल साफ़ हो जाएगा। एकदम लगेगा जैसे सर्विस सेंटर वाले आते हैं ना, करके जाते हैं, वो तो सिर्फ अंदर अंदर का करते, अपर पार्ट तो करते ही नहीं है और पैसे भी लेके जाते हैं। और हम इसको थोड़ा टाइम लगता है लेकिन हम अच्छी तरीके से कर लेते हैं। तो आपको अच्छी तरीके से मैं पोंछ लेती हूँ, फिर दिखाती हूँ कि हमारा अच्छे तरीके से साफ़ हुआ है या नहीं, आप खुद देख सकते हैं। तो आप देख सकते हैं कि मैंने सारी जगह से अच्छी तरीके से पोंछ लिया है। अब हम इसकी क्लीनिंग करेंगे। तो इसको कैसे साफ़ करना है, ये तो ठंडा हो चुका है लेकिन फिर भी इसमें हाथ ना डालें आप। इसे इस तरीके से निकाल ले एक एक करके।
जो इसके पार्ट्स है और इसमें दो स्क्रू लगा रहता है तो आप चाहे तो उसे पहले निकाल लें या फिर इसके अंदर है तो पानी को देखकर आप फेंकें, नहीं तो वो स्क्रू चला जाएगा तो पूरा वेस्ट हो जाएगा। तो आप हो सके तो पहले उसको निकाल के रख ले। देखिए पानी हमारा कितना गंदा हो गया है। आप इसमें हाथ बिल्कुल भी ना लगाएँ। हाथ लगाने से क्या होगा कि आपको हाथ में तो पहले चिकनाहट आ जाएगी और उसमें खुजली होना स्टार्ट हो जाएगा, फिर उसका स्किन उतरने लगेगा। तो इस बात का ध्यान रखें। देखिए मेरा इसके अंदर स्क्रू रह गया है और इसका पानी फेंकने के बाद जब भी फेंके आप सिंक को बिल्कुल भी खाली रखें, कोई भी बर्तन ना रखे, जिस भी बर्तन में लगेगा वो चिकना हो जाएगा और वो चाहे कितना भी गर्म पानी करे वो छूटेगा नहीं। तो इसकी जाली के लिए आप कोई भी स्क्रबर ले और इसे टूथब्रश ले और इसे इस तरीके से साफ़ कर ले। और ये डाल कास्टिक सोडा डालने के बाद ये अपने आप साफ़ हो जाता है, हमें ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। इस तरीके से मैं थोड़ा थोड़ा इसके ऊपर लिक्विड लगा के साफ़ कर देती हूँ, जो भी थोड़ा बहुत है इसके अंदर वो भी निकल जाएगा। आप देख सकते हैं कि इसमें ज़्यादा कुछ है नहीं। तो ये अच्छी तरीके से साफ़ हो गया। इसके बीच में जो फंसे हैं ना, आप ब्रश ले, जो दांत घिसने के ब्रश होते हैं उससे साफ़ कर लीजिए। तो इस तरीके से इसे धो लेते हैं और धोने के बाद इसे हम, मैं आपको दिखाती हूँ इसमें कितने टोटल पार्ट्स होते हैं। इसको साफ़ करने में टोटल मुझे 40 से 45 मिनट लगे हैं। ये देखिए, ये स्क्रबर किस तरीके का हो गया है, मैंने दो यूज किया है, कितना काला हो गया, ये कोई यूज नहीं होगा, उसे फेंकना ही पड़ेगा, आप उसे फेंक दे, रखे नहीं। तो देखिए इसके दो जाली, इसके दो स्क्रू हैं और दो इसकी कटोरी है और दो इस तरीके लंबी वाली कप है जिसमें तेल स्टोरेज होता है। तो इसे इस तरीके से पोंछ लेंगे, अच्छी तरीके से पोंछ ले, सुखा ले। अगर आपके पास टाइम है तो इसे छोड़ दे, धूप में रख दे या फिर पंखे के नीचे रख दे, ये सूख जाएगा। अगर टाइम नहीं है तो फटाफट इसे पोंछ के भी लगा सकते हैं। तो बस इसके इतने ही पार्ट्स है। और अंदर के पार्ट्स की क्लीनिंग के लिए आप न्यूज़पेपर ले या फिर कोई टिश्यू पेपर ले और उसके अंदर किस तरीके से सफाई कर ले। वो जो क्लीनिंग वाले आते हैं वो भी यही करते हैं, बस उसका फ़ैन निकालते हैं। मैंने फ़ैन नहीं निकाला है, इतनी क्लीनिंग काफ़ी है। तो चिमनी घर पे ही आप आसानी से साफ़ कर सकते हैं। बस आप ध्यान रखें जो कास्टिक सोडा है उसमें हाथ ना डालें और वापस इसे हम इसी तरीके से फिटिंग कर देते हैं। आप देख सकते हैं, मैं आपको जूम करके दिखा रही हूँ। इसके बस एक ही स्क्रू होता है और सबके पास अलग-अलग ब्रांड की होती है, सबका चिमनी अलग-अलग होता है। मेरे पास इस ब्रांड का है तो खोलने और बंद करने का सबका अलग-अलग तरीका होगा, तो आप खुद से चेक कर लीजिएगा। तो इस सारे इसके पार्ट्स को हम इसमें लगा देते हैं इस तरीके से, आप देख पा रहे होंगे। देखिए पहले से कितना साफ़ हो गया है, एकदम क्लीन हो गया, इतना साफ़ हो गया कि हम इसमें अपना फेस भी देख सकते हैं, ऊपर के भी अच्छी से क्लीनिंग हो गई। पाइप को मैंने नहीं छेड़ा है क्योंकि वो अगर थोड़ा सा भी कट गया तो प्रॉब्लम हो सकती है, लेकिन बाकी मैंने सारी क्लीनिंग कर दी है। अब हम चेक करते हैं कि हमारी चिमनी अच्छी तरीके से साफ़ हो गई है, तो उसके बाद हमारा चल भी रहा है या नहीं, कहीं ख़राब तो नहीं हो गई, इसके अंदर पानी तो नहीं गई। तो उसके लिए आप क्या करें, चिमनी को ऑन करें और उसके बाद आप इसके अंदर न्यूज़पेपर एक छोटा सा टुकड़ा उसके जो फ़ैन होता है ना उसमें लगाएं। अगर वो अपनी तरफ खींच लेता है इसका मतलब हमारा चिमनी सही है। तो मैं आपको करके भी दिखाती हूँ इस तरीके से।
अगर वीडियो थोड़ा सा भी पसंद आता है तो फ्रेंड्स ज़रूर लाइक कीजिएगा, अपनी फैमिली फ्रेंड के साथ शेयर भी करिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। इसी तरीके से अच्छे अच्छे वीडियो देखने के लिए आप मुझे सपोर्ट करिए, मुझे फेसबुक इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। तो प्लीज़ वीडियो को जितना हो सके शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। मैं आपके साथ फिर मिलूँगी, तब तक के लिए बाय बाय।